हमने दो बड़े सूक्ष मुद्दों पे प्रश्ण उठाया था पहला और एहम मुद्दा था कि हमारे को खबर आई, रिपोर्ट आई, कंप्लेंट आई हमारे सब प्रादेशिक यूनिट से, इंडिविजुल कॉंस्क्वेंसी से, कैंडिडेट द्वारा कि धाई बजे के बाद, जो अपडेशन होता है, राउंड बाए राउंड, यानि काउंटिंग जब गर्णा हो रही होती है, तो हर राउंड पे एक आखड़ा प्रकाशित होता है, उसमें बहुत धील आ गई है, या बहुत धीरे-धीरे हो रहा है, यानि हर आदे घंटे में वो आखड़ा अपडेट नहीं हो रहा है, इलेक्शन कमिशन की वेबसाइट पे, ये हमारी कंप्लेंट थी, दो कंप्लेंट थी, एक तो के संसदियक शेत्र के अनुसार, ऐसा कोई अपडेशन नहीं है, हही नहीं, और दूसरा जो असेंबली सेग्मेंट के अनुसार, पूरी एक स्पक्ष्टा होती है, और निश्पक्ष्टा होती है, उस पर अननेसेसरीली बिनाकारण के एक प्रस्टिशन उठता है, तो इसको जल्दी होना चाहिए, हमने कोई ऐसे आरोप नहीं लगा है, हमने का कि हमको चाहिए एक सीधा आदेश, चुनाव आयोग के अब भी संभव नहीं है, क्योंकि ये आंकड़े आते हैं, असेम्ली सेग्मेंट वाइस, तो असेम्ली सेग्मेंट वाइस, जो आंकड़े आते हैं, उनको अपडेट वो तब करते हैं, जब एक असेम्ली सेग्मेंट अगर साथ हैं एक संसिती शेतर में, वहाँ पहले आता ह जहां बाद में आता है, वहां बाद में होता है। इस दौनों में समय का थोड़ा अंतर रहता है। इस बात को उन्होंने बड़े विस्तार से समझाया कि किसी रूप से वो विलंब नहीं होने देंगे, वो आदेश भी देंगे कि जो assembly segment के अनुसार उसके आधार पर जो updation होना चाहिए वो जल से चल हो और मैं समस्ता हूं कि अगर यह आदेश तुरंट चला जाए कि कुछ घंटे बचे हैं गणना में तो यह एक प्रकार से हल होगा बड़े एक सौराद्दे के साथ यह बातचीत में बुस्टू। We went to the Election Commission at short notice to convey a concern of ours. It was more a concern, less a complaint. We are very happy that they gave us time at very short notice. They heard us patiently. The main issue was about not updating parliamentary constituency data round by round in terms of votes counted and the results of that round. However, it was clarified that it is done assembly segment-wise. As you know, these are not क्वार अस्mtै क altern impressus फान। सुच्व सिर्ट का व। ऑबने कि इसकtinाध वावाग्थं। व। अस्शिम्न वाग़ टो पार्लिमन अश्मान। नहरा में ऑन व। धेस्टी सेंट lledude फान। अस् dessa stop aí। फारिक्ड मॉण ल। इसक्वाद बड़ें य। that different assembly segments follow different speeds of counting and also of updation which is why there is a lack of synchronism for the parliamentary conspiracy as a whole in any case the election commission has assured us that without all this technicality they are again going to give very strict instructions that counting and updation roundwise at the assembly segment level shall be the fastest and the most prompt as possible we are happy if that happens and i think the matter would be resolved only a few hours are left for the elections and we don't want to create unnecessary question marks so long as this direction to immediately a to count fast and b to promptly disclose the counting round for each segment there is a second issue my friend will address you on there about sonipat is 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 एक विशह था, एक छोटा छोटा परन्तु महत्वपूर्ण एक विशह था और वो सोनीपत पार्लमेंटरी कॉंस्ट्वेंसी के संबंध में था, वहां दो असेम्ली सेग्मेंट्स हैं, एक सफेदो हैं और दूसरा है वोरोडा, वहां पर दो बूट्स ऐसे थे, जहां पर ये इवी एम बिगड़ गए हैं और इसलिए वो काउंटिंग नहीं हो पा रही है, तो हमको ये बताया गया, उन्होंने कहा कि नहीं, जहां भी ऐसा होता है, तो वो स्लिप्स की काउंटिंग कर दी जाती है, और अगर नहीं भी हुआ हो, तो जब अंतर आता है, अंतर में जो अ का कि कोई संदे ना बचे और वहा की लोग जुनों ने हमको ये बात पहुचाई थी वो संतुष्ट हो जाए it's a small thing but an important thing because although only two boots are involved two boots of two constituencies in Sonipat parliamentary constituency one is Baroda and the other one is Safido and there was some issue there that because the EVMs had developed the fault the counting could not be done and for that the election commission was kind enough to explain that where this happens we already have instructions we will check once again that the VV patch slips are counted so that the number is updated and you would know that the entire vote has been counted so we've come back fairly satisfied and we are happy that the election commission has cooperated with us in these matters thank you